गाइस, हम सब हमारे देश के महान फ्रीडम फाइटर शहीद आजम श्रीमान Bhagat Singh ji को तो जानते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि जब इन्हें फांसी हुई थी तो उन जजेस में से एक जज ऐसे भी थे जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, लेकिन इनके फांसी के डॉक्यूमेंट पर Sign नहीं किया था। जी हाँ, चलिए जानते हैं। गाइस, दरअसल ये बात है 8 अप्रैल 1929 की, जब शहीद आजम श्री Bhagat Singh ji ने अपने साथियों के साथ असेंबली हॉल में बम फेंका था और हमारे देश में इंकलाब जिंदाबाद का नारा देके एक आज़ादी की नई क्रांति लाई थी। गाइस, इसी घटना को लेकर इनके ऊपर एक विशेष ट्रायल के द्वारा केस दर्ज किया गया था, जिसको हम लाहौर लाहौर षड्यंत्र केस के रूप में भी जानते हैं। गाइस, उस पूरी ट्रायल में सहारनपुर के Justice Aga Haider एकमात्र भारतीय जज थे और जब 7 अक्टूबर 1930 को ब्रिटिश गवर्नमेंट या फिर ब्रिटिश जजेस द्वारा शहीद आजम Bhagat Singh ji को फांसी की सजा सुनाई गई थी और उस डॉक्यूमेंट पर Justice Aga Haider जी को Sign करने थे, तो उन्होंने Sign करने से मना कर दिया और जब बाद में ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा इनके ऊपर दबाव बनाया गया तो इन्होंने अपने पद से ही इस्तीफा दे दिया था।